Let's cut across to the BJP Press Conference, गौरभ भाटिया अड्रेसी. आपसे भी सवाल पूछे दे और आपने तो गलत तत्थे रख दिये. भारतियता से बढ़के कोई रिष्टा नहीं है सुनिया गांदी जी. और आज की प्रेस वारता का कोई शीर्शक होता तो यही होता कि तार कॉंग्रेस के पाकिस्तान से जुड़ते हैं, करंट वहीं से आता. बड़े पदो पे बैठे व्यक्ती, सम्विधानिक पदो पे बैठे व्यक्तियों की जिम्मिदारी भी और बड़ी होती है. और कोई भी व्यक्ति हो, सबसे ऊपर हमारा देश भारत है, भारत के नागरिकों का हित है. सबसे पहले बात कर लेते हैं जब ये प्रेस वारता खतम हुई उसके बाद एक विक्तव हमेद अंसारी जी की तरफ से आया इसके कुछ भाग अती मेहत्वपूर्ण है जो मैं आपके समक्ष रखता हूँ और कुछ नथे भी रखूँगा सबसे पहले हमेद अंसारी जी ने सारा ठीकरा कॉंग्रिस की सरकार के उपर ये क्या के फोड़ा कि जो फॉरेंड डिक्निट्रीज उप राश्पती के कारकरम में बुलाए जाते हैं ये सरकार की सला से बुलाए जाते हैं और मैं रीड कर दूं मैं ये व्यक्तव रखना चाहता हूं जिससे की बिलकुल स्पष्ट हो जाए कि उन्होंने क्या कहा और कॉंग्रेस पे हम आएंगे उनसे जो सवाल पूछने हैं वो दोर आएंगे भी कुछ नए सवाल भी पूछेंगे लेकिन हमेद अंसारी जी खुद कहते हैं कि पूर्व की कॉंग्रेस सरकार की सला पर उनसे मशुरा करकर ही इन फॉरिंग डिग्निटरीज को बुलाया जाता है दूसरी बात जो हमने उजागर करी थी 26 ग्यारा का आतंगवादी हमला हमारे देश पे किया जाता है और हमने यह भी बताया था कि आतंगवाद से कैसे लड़ना है यह कॉंग्रेस पार्टी पाकिस्तान के आएसाई एजेंट से सीख रही थी अमेद अंसारी जी कहते हैं मिर्दा के लिए यह तस्वीर देखिए ध्यान से इस तस्वीर में ऊपर लिखा है सेकेंड इंटरनाशनल कॉंफरेंस उसके लीचे शीर्शक है टेररिजम नाशनल और इंटरनाशनल और 27 अक्टोबर 2009 को और ध्यान दीजेगा यह जो मुंबई का आतंगवादी हमला हुआ उससे एक साल भी अभी नहीं बीता था एक साल भी नहीं बीता था और बीच में बैटे हैं तदकालीन उपराश्पती हमीद अंसारी जी और यह देखिए मंच पे कही और नहीं और डियंस में नहीं मंच पे बैटे हैं यह बहरूपिये पत्रकार पाकिस्तान के एजेंट नुस्रत मिर्दा तो अब व्यक्तवते हैं हमेद अंसारी जी का और यह तस्वीर है और यह सवाल है क्या यह सत्य नहीं है कॉंग्रेस पार्टी इसका जवाब दे सोनिय गांदी जी जवाब दीजे राहूल गांदी जी जवाब दीजे कि इस तरह का कोई भी कारिकरम अगर उसका आयोजन होता है तो उसकी क्लेरेंस इंटेलिजेंस एजेंसी के इंपूट्स के बाद की जाती है और वीजा देने का कार रहे है तो सरकार ही करती है मिनिस्ट्री ओफ एक्स्टरनल अफेर्स करता है तो यह कैसे हो गया कि ऐसा पत्रकार जो पाकिस्तान के आईसाए से भारत की गोपनिये अती सम्वेदंशील में दोरा दू जानकारी साजा कर रहा था तक्कालीन उपराष्टपती हमें दंसारी जी के साथ बैठा हुआ है दूसरी बात इसी तस्वीर में अगर आप देखें है तो सरकार के बड़े वरिष्ट मंतरी भी बैठे हुए है कॉंग्रिस की सरकार के वरिष्ट मंतरी मंच साजा कर रहे हैं तो क्या ये वाजिब सवाल नहीं है जो भारत की जंता आपसे पूछती है कि ऐसे व्यक्ती को वीजा क्यों दिया गया वो भारत में आके यहां पे रेकी करता है जानकारी लेता है और उसके बाद उस जानकारी का इस्तमाल भारत में आतंगवाद को बढ़ावा देने के लिए किया जाता है भारतियों की जान को खत्रे में क्यों डाला प्रश्ट ये भी पूछा जाना चाहिए कि हमिद अंसारी जी आपकी याददाश बहुत अच्छी है लेकिन क्या नियत में खोड़ था कि इस 2009 की प्रेस वारता का जिक्र आपने अपने विक्तव में नहीं किया सच शुन्य जूट सो प्रतिशत और ये बात दोहरा के मैं कहूंगा सम्विदानिक पदों पे जो विक्ति यासीन होता है चाहे रहा हो उसका हम आदर करेंगे लेकिन देश से बढ़ के कोई नहीं है अगर ऐसी जानकारी सामने आ रही है इन सवालों के पूछे जाने से पहले ये जिम्मेदारी कॉंग्रिस पार्टी की थी हमिद अंसारी जी की थी सुनिया गांदी जी की थी कि वो जनता को स्पष्ट बताएं सारी जानकारी दे और अगर कोई गोप्निय जानकारी है जैसा मैंने पिछली प्रेस वारता में कहा था तो सरकार को साजा करें सीधा उसका हम सम्मान करेंगे तीसरी बात जिस सेमिनार का जिक्र हमिद अंसारी जी ने किया उसके और्गनाइजर बड़े मजे हुए दिवक्ता हैं वरिष्ट अदिवक्ता हैं सर्वोच न्याल लेके उनका एक विक्तव्य है और उसकी कुछ बाते मैं आप से साजा कर दूँ और साजा करने से पहले ये लाइन फिर से पढ़ दूँ हमिद अंसारी जी कहते हैं नुसरत मिर्जा आई नेवर इन्वाइटेड हिम और मेट हिम लेकिन उप राश्पती का कारेयले 2010 की जो कॉन्फरेंस थी उसके लिए फोन घुमा के और्गनाइजर से कहता है कि आप क्रप्या करके जॉर्निलिस्ट नुसरत मिर्जा को इन्वाइट करिए इस कॉन्फरेंस के लिए क्यों कहा क्या रिष्टा है यह उप राश्पती का आफिस और्गनाइजर से कह रहा है और यह 2010 की मैं बात कर रहा हूँ नौ की जो आतंगवाज पे सेमिनार था वो मैंने तस्वीर दिखाई वो बैठा है यहाँ पे यह उप राश्पती बैटे हैं तबके और साथ में केंद्र मंत्री बैठे हैं कॉंग्रिस की सरकार के 2010 की कॉंफरेंस में कहा जाता है कि उसको निमंत्रन दीजिए दूसरी बात जो आई और व्यक्तव्य से ही बता रहा हूँ यह और्गनाइजर का वो कहता है की इंसिस्टेंस थी वाइस प्रेजिडेंट की और जब नहीं बुलाया गया 2010 में देन वाइस प्रेजिडेंट हमिद अंसारी जी हमिद अंसारी जी एक्सप्रेस्ट डिस प्लेयर नाराज हुए आक्रोशित थे अगर नहीं बुलाया गया और आप कहते हैं आप ना मिले हैं ना जानते हैं तो क्या फरक पड़ता है ये नाराज़गी कैसे और उसके बाद कहते हैं कि हमिद अंसारी जी फेल्ट ओफेंडेड और सबसे बड़ी बात है जो आप सभी बड़े प्रतिष्ठित पत्रकार हैं ये जो कॉंफरेंस में मुख्य अतित हैं अमिद अंसारी जी एक घंटे का समय देते हैं और नाराज होके बीस मिनिट कहते हैं मैं रहूंगा और जानकारी जो आ रही है वो बीसी मिनिट रुखत हैं ये तथ्थे ना बदला जा सकता है ना छुपाये जा सकता है और सत्य की एक टाकत होती है आप जितना दबाएंगे जितना छुपाएंगे और मजबूती से वह सामने आता है इसके बाद कॉंग्रेस पार्टी पे भी आते हैं और ये इसके आते हैं कि सरकार कॉंग्रेस पार्टी की थी और किस संदर्ब में हम बात कर रहे हैं ये मैं आपके समख्ष रख दूँ 26 ग्यारा वो दिन है जब भारत की अखंड़ता पर हमारे नागरिकों पर हमारे सम्मान पर आतंगवादी हमला होता है और इस हमले को अभी एक साल भी नहीं बीटा था इस सेमिनार की आवशक्ता जहां पाकिस्तान के एजेंट आके भारत को पाट पढ़ाएंगे कि आतंगवाद से कैसे लड़ा जाएं सोनिया गांदी जी ये प्रश्ट बड़ा ही महत्वपूर्ण है और ये हद नागरिक आप से और राउल गांदी जी सब पूछ रहा है दूसरी बात केंद्र ये मंत्री आपकी सरकार के इस सेमिनार में क्या कर रहे हैं क्या भारत की इंटेलिजन्स एजिंसीज ने आपको जानकारी दी थी और उसके बावजूद ये हुआ है एक बात और सामने आपके रख दूँ जब ये सेमिनार ओर्गनाईज हो रहा था तब इस और्गनाईजेशन ने एक प्रेस वारता करी कि 27 अक्टोबर 2009 को हम ये आतंगवाद पर सेमिनार करेंगे और मंच किसने साजा किया उस वक्ट प्रेस कॉंफरेंस में मंच साजा किया था कॉंग्रिस के मंत्री रहे कपिल सिब्बल जी ने अब आप मुझे बताईए कि अगर कॉंग्रिस की सरकार का सयोग ना होता तो ये केंद्रि मंत्री जानकारी देने के लिए भी और वरिष्ट मंत्री रहें कॉंग्रिस पार्टी के ये बात अलग है कि वो अब दूसरी पार्टी में है जो आतंगवादियों का समर्थन करती है लेकिन जानकारी भी आपको थी राउल गांदी जी आप इस सेमिनार को समर्थन भी दे रहे थे और देश के खिलाफ आप काम भी कर रहे थे और कुछ जानकारी जो बड़ी आवश्यक है जब भी किसी सबसे उचे समधानिक पत पे जो व्यक्ति बैठा है चाहे मान लिए राश्पती जी हों मान लिए उप राश्पती जी हों मान लिए प्रदान मंतरी जी हों उनका कोई कारिक्रम होता है तो एक प्रोटोकॉल होता है और उस प्रोटोकॉल में सबसे पहले समधानिक पत पे जो व्यक्ति बैठा है उसका कारयाले जानकारी लेता है कि कौन-कौन व्यक्ति इस कारिक्रम में रहेंगे, मंच कौन-कौन साजा करेगा और यहां तक रूप रेखा और डीटेलिंग होती है कि इस मंच पे कौन कहां बै हाई हमिद अंसारी जी से और उनके कारयाले से तो क्या यह मानना सही नहीं होगा कि आपकी सहमती से ही और कौन-कौन पार्टी की सरकार चाहती थी कि ऐसा व्यक्ति भारत में घुसे और भारत की अखंडता को ठेस पहुचा है दूसरी बात अगर हमिद अंसारी जी चाहते है तो वो ये कह सकते थे और कॉंग्रिस की सरकार भी ये कह सकती थी कि इस व्यक्ति को यहाँ पे नहीं बुलाया जाए हम वीजा नहीं देंगे सरकार कह सकती थी कॉंग्रिस की और मैं मंच साजा नहीं करूंगा यह हमित अंसारी जी कह सकते थे तमाम बार ऐसा हुआ है लेकिन जैसा हमें पता है कॉंग्रिस पार्टी का चरित्र ये है सर्जिकल स्ट्राइक का प्रमान मांग लो आर्मी चीफ को सडक का गुंडा बुटाओ जब पुल्वामा में हमला हो तो उसको होम ग्रोन टेरिरिजम बता दो और इसी लिए आतंगवाद के खिलाफ जो मजबूत लड़ाई श्री नरेंद्र मोदी जी के नित्रित्र में हमारी सरकार लड़ रही है उसमें सबसे कमजोर कड़ी कोई है तो वो हमारा विपक्ष और कॉंग्रिस पार्टी है इसके साथ ही ये सवाल जो पूछे गए थे इसका उत्तर नहीं आया लेकिन मैं आशा करता हूँ कि इतने महतपूर्ण है कि इनको पुना उठाये जाएगा और इन सवालों की गूंज से कॉंग्रिस पार्टी को हमने एक मुद्दा उठाया और उस मुद्दे को उठाने वाले को वो कह रहे हैं कि हम लोग की मानसिक्ता खराद है लेकिन जो बात हमने उठाई कि आपने पाच बार ये जो पाकिस्तान से आईसाई को जानकारी देने वाले नुसरत मिर्जा आय ते इनको वीजा क्यों दिया इसका उत्तर नहीं आया दुबारा मैं पूछ रहा हूं इसका उत्तर नहीं आया कि जब पाकिस्तान से कोई वेक्ती आता है तो ये नौम है ये एक प्रेसिडंस है कि उसको तीन शेहरों का अनुमती मिलती है और वीजा मिलता है आपने साथ शेहरों का अनुमती थी ये खुद बात पाकिस्तानी पत्रकार कहते हैं सवाल ये उठता है कि क्या ऐसा है कि सोनिया गांदी जी और राउल गांदी जी के दबाव में जो संध्धानिक पद पे कि लोग बैठे थे वो भी कारे कर रहे थे क्या इंटेलिजेंस एजेंसी को कॉंप्रोमाइस किया गया था क्या कि इस तरह की राजनिती की जगा भारत में है कि और मैं इतना और कहके अंत करूंगा 26 ग्यारा का ये जो हमला है इसके बाद कॉंग्रिस पार्टी का चरित्र क्या रहा चाल चलन क्या रहा कि सबसे पहले कि याद करते हुए कि मेजर कि संदीप उन्नी क्रिश्टन जी को जिन्होंने शहादत दी हमारे देश के लिए कि लेकिन राहूल गांदी सुबह पाच बजे तक पार्टी कर रहे थे ये लेके आया हुए दूसरी बात तककालीन द्रह मंत्री बंद गले का सूट बदल रहे थे हमारे देश की सेना पूरे विश्व में सबसे ज़्यादा वीर थी है और रहेगी और तककालीन एरचीफ मार्शल फाली होमी मेजर जी ने उस वक्त भी कहा था कि अगर सरकार इशारा कर दे तो हम ऐसे देश को जो यहां आतंगवाद फैलाता है हमले करवाता है सबक सिखा देंगे नेश्ट नाबूत कर देंगे लेकिन ये निर्ने नहीं लिया गया और जो मजबूत सरकार भारतिय जंता पार्टी की श्री नरेंद्र मोधी जी के नित्रित में सर्जिकल स्ट्राइक करती है बाला को देर स्ट्राइक करती है तो उस पर प्रमाण हमसे मांगते हैं और इसके साथ एक बात और जोड़ दूं यह पूरे भारत की भावना है और कॉंग्रेस पार्टी के नेता रहे हैं मनीश्टिवारी नेता हैं मंत्री रहे हैं उनकी में भी यही बात लिखी है कि कॉंग्रिस की सरकार में सेना के हाथ बांद दिये गए थे जो रिस्पॉंस होना चाहिए था वो नहीं था यह सारी बातें आपके समख्ष इस लिए रखना जरूरी था कि जब भारतिय जन्ता पार्टी कोई मुद्दा उठाती है तो सबसे पहले राश्टर हिट के बारे में सोचती है तक्थियों का अध्यान करती है सारी जानकारी लेती है और जिम्मेदारी से जो बात सारजनिक उठानी चाहिए उसे हम उठाते हैं और उसके अलावा कोई भी ऐसा तक्थियों हो जिससे हमारे देश को परिशानी हो वो कॉंग्रेस पार्टी को राहूल गांदी जी को सुनिया गांदी जी को इसका उत्तर देना चाहिए यह तस्वीरे लाखो लाखो शब्द बोलती हैं यह तस्वीरे आवाद है 140 करोड भारतियों की जो चीख चीख के आप से यह सवाल पूछ रहा है धन्यवाद प्रचिख चीख को लाखो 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 लेला है वेट कर वेट बारतिया जन्दापतीन अबाजिट अवर खर्णे अपर between मत ठौक सॉ बारतो, तग्जुने तप्रणा हजुर तगेतार जेञ्ट बहरतिय दिंटाप्ती, खर्णेप लखर के ओंस बार्य हरंद। दो गल ट सब्किर में इव रदोजने आडाव के छोगल में हैं हमाद आसा में तLife has ब्रहुताओ साफ भूर कि अ। गलटे थेुटरिया और से द्थावान टीजिय को तेचेशास की दे सेट बाफ टे अ दूजते विज़ एख लिदें एडने इस grated इस आड़ा कोड़ जयों।